Hello students, welcome to our channel physics point. जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस क्लासों में हमने क्रोनिग पेनी मॉडल को डिस्कस किया था, जो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण था। आज की जो क्लास है उसमें हम एक और अन्य महत्वपूर्ण जो टॉपिक है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है electron का प्रभावी द्रव्यमान, या ऐसे कह सकते हैं कि effective mass of an electron. तो देखो, effective mass of an electron ये जो टॉपिक है, यहाँ से कोई भी किसी भी टाइप की कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे वो C S I R NET हो, आई I T JAM हो, एम एस सी एंट्रेंस हो, सी you C E T हो, या कोई भी लेक्चरशिप के लिए एग्ज़ाम हो, यहाँ से न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो effective mass of an electron जो टॉपिक है ये एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है। यहाँ से हम लास्ट में एक फॉर्मूला ड्राइव करेंगे, वो फॉर्मूला आपको मेमोराइज होना चाहिए ताकि उसको आप अप्लाई करके अपना जो रिक्वायर्ड आंसर है वो आपको ज्ञात कर सको। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि electron का प्रभावी द्रव्यमान होता क्या है। जब electron किसी क्रिस्टल में गति करता है, मतलब कोई भी electron है किसी क्रिस्टल में गति करता है, तो क्रिस्टल के आवर्ती विभव के कारण, मतलब क्रिस्टल में जो पीरियोडिक पोटेंशियल है उसके कारण electron पर जो कार्यरत बल और त्वरण का जो अनुपात है, मतलब जब क्रिस्टल में है electron तो उस पर कौन सा पोटेंशियल काम करेगा, पीरियोडिक पोटेंशियल काम करेगा। तो electron पर जो कार्यरत बल और त्वरण का जो अनुपात है, देखो F बराबर एम ए होता है, तो m की जो वैल्यू हो जाएगी F अपॉन ए, बल और त्वरण का जो अनुपात है वो किसके बराबर है, द्रव्यमान के बराबर होता है। आपको कहने का मतलब ये आपको पता होना चाहिए। तो विभव के कारण electron पर कार्यरत बल एवं त्वरण का जो अनुपात है F अपॉन ए, मुफ्त electron के द्रव्यमान से क्या होता है, भिन्न होता है। मतलब F अपॉन ए का जो रेशियो है वो क्रिस्टल में तो अलग मिलेगा आपको और फ्री electron का F अपॉन ए का रेशियो अलग मिलेगा। क्यों होता है? क्योंकि देखो यहाँ पे क्रिस्टल में जो electron जो होता है ना, आयंस के बीच में फंसा होता है, तो जितना बल आप लगाओगे उतने एक्सेलेरेशन से वो एक्सेलेरेट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो electron जो है वो आयन क्रोड के बीच में फंसा हुआ है। तो यहाँ पे क्रिस्टल में F अपॉन ए का जो रेशियो है वो फ्री electron के F अपॉन ए के रेशियो मीन्स द्रव्यमान से क्या होगा, भिन्न होगा। और क्रिस्टल में यह जो अनुपात है इसे हम क्या कहते हैं, electron का प्रभावी द्रव्यमान। मतलब किसी भी क्रिस्टल में बल और त्वरण का जो अनुपात है उसे ही हम क्या कहते हैं, electron का प्रभावी द्रव्यमान। ये तो एक परिभाषा हो गई कि electron का प्रभावी द्रव्यमान क्या होगा। इसके अलावा भी एक अन्य अन्य परिभाषा और है जिसको हम यहाँ पे आपको शो कर रहे हैं। दूसरी परिभाषा ये है कि क्रिस्टल में आवर्ती विभव की उपस्थिति में मापा गया है electron का जो द्रव्यमान है वही क्या कहलाता है, electron का प्रभावी द्रव्यमान कहलाता है। मतलब पीरियोडिक पोटेंशियल की प्रेजेंस में जो electron का आप मास कैलकुलेट करते हैं वही क्या है, electron का प्रभावी द्रव्यमान, effective mass of an electron होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि electron का प्रभावी द्रव्यमान क्या होता है। अब इसकी सिस्टमेटिक डेरिवेशन के हम और हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे हमने आपको बताया कि जब जब कोई electron क्रिस्टल में गति करता है तो उससे क्या होता है कि क्रिस्टल में आवर्ती विभव के कारण electron पर जो कार्यरत बल और त्वरण का जो अनुपात है वो मुफ्त electron के बल और त्वरण के अनुपात से क्या होता है, भिन्न होता है। और electron में क्रिस्टल में ये जो अनुपात है एफ अपॉन ए का जो रेशियो है वही क्या कहलाता है, electron का प्रभावी द्रव्यमान कहलाता है। तो electron के प्रभावी द्रव्यमान की डिराइव करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये चेक करेंगे कि कोई भी क्रिस्टल है उसमें electron पे कौन-कौन से बल लगते हैं। जब किसी क्रिस्टल में जब किसी क्रिस्टल में विद्युत क्षेत्र ई आरोपित किया जाता है, मतलब आपने कोई क्रिस्टल लिया उसको एक बैटरी से जोड़ दिया, तो ये तो प्लस और ये माइनस हो गया मान लो, तो इस पे हमने विद्युत क्षेत्र आरोपित किया, ये माइनस हो गया, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन प्लस से माइनस की ओर होती है। तो एक बार इसको इरेज कर लेते हैं। तो जब किसी क्रिस्टल में विद्युत क्षेत्र ई आरोपित किया जाता है तो electron पे लगने वाला जो बल है वो दो बलों के योग के बराबर होगा। कौन कौन से बल लगते हैं, एक तो होता है एफ ई, एफ ई क्या होता है, विद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाला बल। दूसरा होता है एफ वन, एफ वन नाम दे दिया हमने इसको ऐसे ही। एफ वन जो बल होता है वो किस कारण से लगता है, क्रिस्टल के आयन क्रोड में, क्रिस्टल के आयन क्रोड व electron के मध्य जो बल लगता है वो कहलाता है एफ वन। तो मतलब आप किसी क्रिस्टल पे विद्युत क्षेत्र आरोपित करोगे तो उस पर दो बल काम करेंगे, कौन कौन से, एक तो विद्युत क्षेत्र के कारण जो बल आपने लगाया उसके कारण लगेगा, दूसरा बल कौन सा लगेगा कि क्रिस्टल के आयन क्रोड व electron के मध्य भी एक बल लगेगा। तो दोनों बलों के योग के बराबर electron पे टोटल फोर्स या परिणामी बल लगेगा। तो एफ बराबर हो गया F E plus F one. अब देखो एफ बराबर F E plus F one, हमने अभी ये इसी को यहाँ पे जिक्र किया है। एफ ई क्या है, इलेक्ट्रिक फोर्स, तो एफ बराबर क्या होता है, क्यू ई, आपको पता ही है। तो electron पे चार्ज कितना है, माइनस ई, और इलेक्ट्रिक फील्ड इतना ई का ई, तो एफ ई की जो वैल्यू हो जाएगी minus E into capital E. और एफ वन की जो वैल्यू है हम न्यूटन गति के द्वितीय नियम से लिख देंगे एम वन ए।
और यहाँ पे एफ जो रिजल्टेंट है वो क्या हो जाएगा, एम ए, मतलब एक टाइप से गति की समीकरण बन जाएगी ये। तो इसको इरेज करके दोबारा से समझते हैं। आपके पास ओवरऑल जो इक्वेशन बन गई वो बन गई ये एम ए बराबर minus E capital E plus M one A. अब देखो ये दोनों टर्म्स हैं, इसमें दोनों में ए कॉमन है, मतलब एक्सेलेरेशन कॉमन है, तो दोनों को एक साइड में ले आएंगे तो M minus M one A बराबर क्या हो जाएगा, minus E into capital E. तो एम माइनस एम वन बराबर हो जाएगा minus E into capital E बटे ए। तो एम स्टार की जो वैल्यू है, इसने जैसा कि हमने इससे परिभाषा से हमने एम स्टार की जो वैल्यू लग निकाली है वो माइनस ई कैपिटल ई बटे ए, तो यही क्या है, electron का प्रभावी द्रव्यमान। अब देखो एम माइनस एम वन क्या है, एम स्टार, जिसे क्या कहेंगे, क्रिस्टल में electron का प्रभावी द्रव्यमान। और एम स्टार की यहाँ पे जो वैल्यू है, देखो इससे हम देख, देख सकते हैं, यहाँ पे जैसे M is greater than M one हो जाए तो एम स्टार क्या हो जाएगा, धनात्मक। और अगर ऐसा उल्टा रिलेशन हो जाएगा M is less than M one हो जाए तो पर electron का जो प्रभावी द्रव्यमान वो क्या हो जाएगा, ऋणात्मक। और ये यदि एम बराबर एम वन हो जाए तो electron का प्रभावी द्रव्यमान कितना हो जाएगा, शून्य। तो यहाँ पे एम स्टार मतलब effective mass of an electron धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य, तीनों मान हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि electron के जो प्रभावी द्रव्यमान का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आया होगा। ये तो हमने इन जनरल बात की है कि electron का प्रभावी द्रव्यमान क्या होगा। अब देखो हम किसी वन डायमेंशनल क्रिस्टल के लिए हम क्या करेंगे, electron के प्रभावी द्रव्यमान को हम यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे। तो एक विमीय क्रिस्टल में electron का प्रभावी द्रव्यमान, मतलब एक विमीय जो क्रिस्टल है उसमें electron का प्रभावी द्रव्यमान कितना होगा, इसको हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। तो परिभाषा को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि क्रिस्टल में आवर्ती विभव की उपस्थिति में मापा गया जो electron का जो द्रव्यमान है वही क्या कहलाता है, electron का प्रभावी द्रव्यमान। अब देखो electron का प्रभावी द्रव्यमान हमें ज्ञात करना है, तो हम प्रीवियस क्लासों में हमने पढ़ा है ब्लोक electron का वे-, वेग या velocity of bloch electron. तो क्रिस्टल में ब्लोक electron का जो वेग होता है वी बराबर one upon H cross D E by D K. तो डी ई बाई डी के की वैल्यू क्या हो जाएगी, V into H cross, cross multiplication से हम ये निकाल लेंगे। अब देखो क्रिस्टल में electron द्वारा ऊर्जा अवशोषण की दर, ऊर्जा अवशोषण की दर ये टर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऊर्जा अवशोषण की दर कहें या कार्य करने की दर कहें, किसके बराबर होती है? उस पर लगने वाले बाह्य बल और वेग के गुणनफल के बराबर होती है। देखो ये जो ऊर्जा अवशोषण की दर जो है ना वो पावर के बराबर होती है, क्योंकि देखो पावर सॉरी ऊर्जा और कार्य दोनों एक ही राशियां हैं, क्योंकि कार्य का मात्रक भी जूल है और ऊर्जा का मात्रक भी जूल है, तो दोनों सेम फिजिकल क्वांटिटी हैं। बाकी हम डिफाइन डिफरेंट तरीके से करते हैं, क्योंकि ऊर्जा को हम डिफाइन करते हैं कार्य करने की क्षमता को हम ऊर्जा कहते हैं। तो ऊर्जा और कार्य दोनों एक ही राशियां हैं। अब इन पे दर निकालनी है तो D E by D T या D W by D T दर हो गई, तो इसको तो बोल देते हैं ऊर्जा अवशोषण की दर और इसको बोल देते हैं कार्य करने की दर। हैं दोनों एक ही चीज़ ही। और कार्य क्या होता है, डब्लू बराबर डी डब्लू बराबर एफ डॉट डी आर। अब दर निकालेंगे तो डी टी का भाग दे देंगे, क्योंकि अगर हम फोर्स को कांस्टेंट मान लें और D R by D T केवल डिस्प्लेसमेंट में चेंज हो रहा है, तो एफ तो ऐसे कैसे और D R by D T क्या बन जाता है, वेग बन जाता है, विस्थापन में परिवर्तन की दर। तो देखो या तो कहें कि पावर जो है वो किसके बराबर होता है, एफ इंटू we के बराबर होता है, या कह सकते हैं ऊर्जा अवशोषण की जो दर है वो किसके बराबर होता है, एफ इंटू वी के। तो उम्मीद करता हूँ कि ऊर्जा अवशोषण की जो दर है, तो ऊर्जा अवशोषण की जो दर है, ऊर्जा अवशोषण की दर लगने वाले बाह्य बल एवं वेग के गुणनफल के क्या होती है, बराबर होती है। तो ये टर्म आपको समझ में आई होगी। तो ये होगी ऊर्जा अवशोषण की जो दर है वो बल और वेग के गुणनफल के बराबर होगी। तो एफ इंटू ई बराबर क्या होगा, D E by D T. और डी ई बाई डी टी को देखो टर्म्स को हम तोड़ के लिखते हैं, तो ऊपर नीचे अंश और हर से डी के बाई मतलब डी के का गुणा देते हैं, डी के का भाग भी दे देते हैं, तो डी के से डी के कैंसिल हो जाएगा। तो डी ई बाई डी के और D K by D T दो टर्म आपके पास बनती हैं। तो डी ई बाई डी के की वैल्यू कितनी होती है आपको पता ही है, F H V H cross होती है। तो डी ई बाई डी के की जो वैल्यू है वो वी एच क्रॉस के इक्वल हो गई, और D K by D T की वैल्यू को हमने ऐसे कैसे रख दिया, क्योंकि ये हमने समीकरण तीन से ये कार्रवाई की है। तो यहाँ से हम एफ की जो वैल्यू निकालेंगे तो देखो वी से वी कैंसिल हो रहा है, तो H cross D E by D K, D K by D T. तो डी के बाई डी टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एफ अपॉन एच क्रॉस। इसको इक्वेशन फाइव देंगे। अब देखो फिर से हम समीकरण एक को काम में लेंगे, जो ब्लॉक electron का जो वेग है ना उसी को काम में लेंगे। तो एक बार आपको समीकरण एक दिखा देते हैं दोबारा से। तो ये समीकरण एक है जिसमें ब्लॉक electron का जो वेग है v बराबर एक बटे H cross D E by D K. अब देखो इसको एक्सीलेशन बनाना है तो हम क्या करेंगे, टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे।
तो देखो समीकरण एक से एक ब्लॉक electron का जो वेग है, आपको इसको एक्सीलेशन बनाना है तो आपने क्या कर दिया, टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया। वन अपॉन एच क्रॉस आगे आ गया डी बाई डी टी, और आगे जो टर्म थी D K by D by D K. अब देखो ये तो बन गया एक्सीलेशन। अब देखो एक बटा एच क्रॉस ऐसे कैसे, ये डी बाई डी टी ऐसे कैसे। अब देखो हम क्या करेंगे, डी के का भाग दें, गुणा करेंगे, डी के का भाग देंगे। अब इसके बाद में हम टर्म को एडजस्ट कर रहे हैं, देखो कैसे करेंगे। वन अपॉन एच क्रॉस ऐसे कैसे, डी बाई डी के ऐसे कैसे रख दिया, और डी बाई डी के से तो हम रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे हम इसको ना, और डी के बाई डी टी एक तो टर्म ये बन जाएगी, सॉरी डी बाई डी के से तो हम क्या करेंगे इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो एक टर्म बन जाएगी डी के बाई डी टी, दूसरी बन जाएगी डी ई बाई डी के। तो एक तो बन गई डी के बाई डी टी, दूसरी बन जाएगी डी बाई डी के। तो देखो डी के के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं हम, तो इसका तो कर नहीं सकते, इसीलिए इसको तो हम आगे ले लेंगे डी के बाई डी टी, और डी ई बाई डी के के रेस्पेक्ट में, सॉरी डी बाई डी के के रेस्पेक्ट में डी ई बाई डी के का क्या हो जाएगा, डी टू ई बटे डी के स्क्वायर, ये D E by D T ऐसे कैसे, वन अपॉन एच क्रॉस ऐसे कैसे, ये एक्सीलेशन। अब देखो डी के बाई डी टी की जो वैल्यू है वो एफ अपॉन एच क्रॉस है, और ये वन अपॉन एच क्रॉस पैसे पहले से चल रहा है, और ये क्या हो गया डी टू ई बटे डी के स्क्वायर, ये बराबर एक्सीलेशन के चल रहा है। अब तो एक ही जो ओवरऑल जो वैल्यू है, यहाँ से इनको दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं तो एच क्रॉस स्क्वायर हो जाता है नीचे, तो F upon H cross square D two E बटे डी के स्क्वायर, ये हो गया। इसको इक्वेशन सात देते हैं। अब देखो न्यूटन गति का द्वितीय नियम क्या कहता है कि एक्सीलेशन जो होता है ना वो फोर्स और मास के रेशियो के इक्वल होता है, क्योंकि एफ बराबर एम ए होता है, और यहाँ पे हम कॉन्सेप्ट किसका ले रहे हैं, effective mass का, तो एम स्टार हो जाएगा। तो एक बटा एम स्टार बराबर A upon A upon F हो जाएगा, तो एक बटा H cross square D U D two E बटे डी के स्क्वायर। तो एम स्टार की जो ओवरऑल जो वैल्यू है, इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई का मल्टीप्लाई करके सोल्व करोगे तो आपको मिलेगी H cross square D two E बटे डी के स्क्वायर। तो इसको मैं इरेज कर देता हूँ और इसको हाईलाइट कर देता हूँ। ये क्या है, किसी एक विमीय क्रिस्टल में electron का प्रभावी द्रव्यमान, और यही expression RPSC first grade school lecturer 2013 में पूछी गई है। चार ऑप्शन दे दिए एक जैसे बना के, जैसे डी टू ई बटे डी डी टी स्क्वायर कर दिया, किसी को और कुछ कर दिया। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये RPSC first grade school lecturer 2013 में पूछी गई, एम स्टार बराबर H cross square D two E बटे डी के स्क्वायर। तो आपको किसी भी electron का अगर उसको प्रभावी द्रव्यमान आपसे निकलवाना है तो वह क्या आएगा, ऊर्जा की वैल्यू दे देगा।
के के फंक्शन के रूप में। तो आप क्या करोगे, डी टू ई बटे डी के स्क्वायर निकालोगे, उससे क्या होगा, आप electron का प्रभावी जो द्रव्यमान है आसानी से निकाल सकते हैं। बाकी हम आपको एग्जाम्पल के द्वारा समझा भी देंगे। तो ये जो टर्म है, इस ये जो फॉर्मूला है, इसको आपको क्या करना है, अच्छे से याद करना है, याद करना है। तो ये जो एक्सप्रेशन है, ये जो एक्सप्रेशन है कि, कि एक यह एक विमीय क्रिस्टल में क्या है, electron का प्रभावी द्रव्यमान है। तो ज़रूरी थोड़े ना क्रिस्टल एक विमीय हो। तो त्रिविमीय क्रिस्टल के लिए इसी प्रकार त्रिविमीय क्रिस्टल में electron का जो प्रभावी जो द्रव्यमान है, तो त्रिविमीय क्रिस्टल जालक में electron का जो प्रभावी द्रव्यमान है एक बटा एम स्टार बराबर हो जाएगा एक बटा H cross square del vector K dot del vector K E. अब यहाँ पे डेल वेक्टर के जो की जो वैल्यू है del by del K X I cap, del by del K Y J cap, del by del K Z K cap. इसी फॉर्मूले पर एक बार CSIR NET में क्वेश्चन पूछा गया था जो इस फॉर्मूले पे बेस्ड था। बाकी 90% जो क्वेश्चन है वो इस फॉर्मूले पे आपको मिल जाएंगे और इस फॉर्मूले से सॉल्व हो जाएंगे। अब देखो एच क्रॉस की जो वैल्यू आपको पता ही है one point zero five four into ten to the power minus thirty four joule into second होती है। तो del vector dot del vector K की जो वैल्यू है वो हो जाएगी डेल टू बटे del K X square, del two बटे del K X K Y del K Y, del two बटे del K X del K Z, del two बटे del K Y del K X, del two बटे del K Y square, del two बटे del K Y K Z, del two बटे del K Z del K X, del two बटे del K Z del K Y, del two बटे डेल के जेड स्क्वायर। तो इस चीज़ को आपको क्या करना है, मेमोराइज करना है। अब देखो किस हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाता है आंकिक प्रश्न effective mass of electron पे। तो देखो आपको क्या देगा, एनर्जी का फॉर्मूला दे देगा। किसी बैंड में electron की जो ऊर्जा है ई बराबर A plus B K plus C K square के द्वारा दी जाती है, तो electron का प्रभावी द्रव्यमान ज्ञात करो। तो देखो ई की वैल्यू आपको दे रखी है, आपको क्या नहीं डी टू ई बटे डी के स्क्वायर निकालनी है। तो इसको के के रेस्पेक्ट में दो बार डिफ्रेंशिएट करोगे तो आपको एम, एम स्टार मतलब effective mass of an electron मिल जाएगा एच क्रॉस स्क्वायर बटे टू सी। अगर आपको डिफ्रेंशिएशन भी नहीं आता आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक बार करोगे तो ये आ जाएगा, फिर ये टू के सी आ जाएगा, बी कांस्टेंट है तो दोबारा करोगे तो यहाँ पे बी का तो जीरो हो जाएगा, टू के सी का क्या हो गया टू सी हो जाएगा। तो डी टू ई बटे डी के स्क्वायर का क्या हो गया two C, H cross square बटे टू सी।
और इसी प्रकार से जैसे एक और आपको दे दिया, किसी एक क्रिस्टल जालक में electron की जो ऊर्जा है वो इतनी है, electron का प्रभावी द्रव्यमान निकालना है, सेम प्रोसीजर वही है। आप उम्मीद करता हूँ आप कर लोगे। नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऋणात्मक द्रव्यमान का भौतिक उद्गम। ये भी क्वेश्चन में एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि what are the physical significance of negative mass. तो आज की क्लास में फ्रेंड्स इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम और टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को भी बताएं ताकि वे भी हमारे द्वारा जो वीडियोस बनाई जा रही हैं उनका बेनिफिट ले सकें और एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर सकें। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।